हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Sonal में। तो कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं IBPS CLERK की पूरी स्ट्रैटेजी, क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश जो भी हमारा है, जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर और मॉक टेस्ट के बारे में, सभी के बारे में एक एक करके बताएंगे आपको। आ, उसकी स्ट्रैटेजी बताएंगे, उसके फ्री सोर्सेज बताएंगे, कैसे अभी से लेकर प्री से प्री और मेंस की साथ में तैयारी कर सकते हैं, मॉक टेस्ट कैसे लगाना चाहिए, सभी टॉपिक के बारे में एक एक करके हम सारा डिस्कशन करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को देख लीजिएगा, ज़्यादा लंबा वीडियो को मैंने नहीं खींचा है, बहुत कम टाइम में सारी बातें आपको समझ में आ जाए और आप एक ही वीडियो से आप सारी स्ट्रेटजी समझ के पढ़ाई को शुरू कर दें। मैंने किस तरीके से इतने सारे Exams Clear किए थे वो स्ट्रेटजी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और इसे जो भी आप सीखेंगे उसको अप्लाई करिएगा तो आपका बिल्कुल डेफिनेटली एग्जाम आप क्रैक कर पाएंगे। बहुत ईजी पेपर होता है IBPS CLERK, इसे क्वेश्चंस के लेवल भी बहुत सही होते हैं, बहुत ईजी होते हैं। आप समझो आरआरबी क्लर्क के प्रीलिम्स जितना ईजी होता है उससे हल्का सा ही थोड़ा सा मॉडरेट बोल सकते हैं इसको, इसका पेपर होता है, ठीक है। सिर्फ इसमें इंग्लिश एक्स्ट्रा होता है, उसमें क्वांट रीजनिंग होता है, ठीक है। तो बस चल चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले कि एक, एक अपडेट दे। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो Guidely का prime PDF course purchase कर सकते हो। उसमें सभी टॉपिक के, सभी चैप्टर्स के, सभी सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन आपको टू do list के साथ डेली मिल जाएंगे। इतने क्वेश्चन जितने आप सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे, तो वो आप जाके चेक कर सकते हैं। पहला PDF उसका फ्री होता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको परचेस कर सकते हैं। SONAL12 कोड है हमारा, मैक्सिमम डिस्काउंट अभी चल रहा है, तो अभी आप जाके परचेस कर लीजिए और तैयारी करिए। सभी Exams के उसमें है, R R B, I B P S, S B I, सभी Exams को उसमें लेकर बताया गया है, ठीक है। तो आप जाकर उसको चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। अभी हम आरआरबी की भी तैयारी कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग इंग्लिश को छोड़ चुके हैं। मैं हमेशा बोलता हूँ इंग्लिश को छोड़िए मत, थोड़ा ही पढ़िए बट पढ़िए, एटलीस्ट न्यूज़पेपर को रीडिंग तो करिए, द हिंदू और द इंडियन एक्सप्रेस में से जो भी आप पढ़ते हैं आप पढ़िए। उसके लिए मैंने Telegram ग्रुप में डेली फ्री में PDF सेंड करता हूँ, आपको पेपर खरीदने की भी जरूरत नहीं है। मैं फ्री में PDF शेयर करता हूँ Telegram ग्रुप में, लिंक डिस्क्रिप्शन में, Study With Sonal at the rate Study With Sonal, link description में है, जाकर उसको चेक कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको डेली फ्री PDF मिल जाएंगे, ठीक है, न्यूज़पेपर की, उसका टेंशन आपको नहीं लेना है। ग्रामर की बेसिक वीडियो कम कहीं से भी कंप्लीट कर, किसी भी टीचर की, निमिषा मैम के भी वीडियोस बहुत सारे इस पर यूट्यूब पे पड़े हुए हैं फ्री में, वहाँ से भी कॉन्सेप्ट Clear कर, अनअकैडमी है तो अनअकैडमी पे जाकर कर सकते हैं, या आप किसी भी एजुकेटर को follow करते हैं वहाँ से ग्रामर की बेसिक वीडियो जाके देख के कॉन्सेप्ट Clear कर लीजिए। उसके बाद एक सेक्शनल मॉक, सेक्शनल मॉक मैं इसलिए बोलता हूँ इसमें आपके सभी टॉपिक Clear हो जाएंगे, जैसे कि हो गया हमारा क्लोज टेस्ट हो गया, पैराजम्बल हो गया, लॉन्ग लॉन्ग आरसी हो गया, जो भी सेंटेंस अरेंजमेंट जो भी चैप्टर है इसका, तो वो सब इसमें कवर हो जाता है सेक्शनल मॉक लगाने से। तो सेक्शनल मॉक लगाइए, या यदि आपके पास Guidely prime आप लेने वाला है तो उसमें आपको सभी टॉपिक के मिल ही जाएंगे एक, एक ही बार करके, तो वहाँ से भी आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं यदि आप सेक्शनल मॉक नहीं लगाते तो, ठीक है। इंग्लिश के लिए आप इतना करिए काफ़ी है, डेली करिए, रेगुलर करिए, आपका इंग्लिश आराम से आप स्कोर कर पाएंगे ट्वेंटी प्लस, ठीक है, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव के बीच में आराम से इतना करके आप कर लेंगे। यदि इंग्लिश आपकी वीक है तो, यदि आपकी इंग्लिश स्ट्रॉन्ग है तो कोई बात ही नहीं, फिर आप प्रैक्टिस करते रहिए अच्छे से, आपका वैसे ही मार्क्स अच्छा आ जाएगा, ठीक है। बात करें क्वांट की, क्वांट में क्या करना है, डेली आपको सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन लगाने हैं। क्यों लगाने हैं? क्योंकि इससे आपकी स्पीड इंप्रूव होगी बहुत ज़्यादा। तो इस जो आप स्पीड लाना चाहते हैं प्रीलिम्स में सारा गेम स्पीड का ही होता है, तो स्पीड आपको यही सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन क्वेश्चन सॉल्व करने से मिलेगी। क्वाड्रेटिक के क्वेश्चन के दस क्वेश्चन डेली सॉल्व करिए, नंबर सीरीज के दस क्वेश्चन सॉल्व करिए, मिसिंग प्लस रॉन्ग पाँच प्लस पाँच करके डेली सॉल्व करिए, ठीक है। डी आई आपको कम से कम पाँच से दस सेट के बीच में लगाना चाहिए। सेट का मतलब एक, एक सेट में पाँच क्वेश्चन होते हैं, तो पाँच से दस के बीच में अपने श्रद्धा अनुसार आप लगा लीजिए जितना आपको लगाना है, जितना ज़्यादा लगाइएगा उतना आपको ही फायदा होगा, ठीक है। अर्थमेटिक में कुछ चैप्टर है जिसको अच्छे से तैयार कर लीजिए, percentage, ratio and proportion, mixture alligation, S I C I, profit loss और टाइम एंड वर्क। तो इतना चैप्टर आप कवर कर लीजिए, जिससे <clears throat> वो आपको मेंस लेवल डी आई को भी सॉल्व करने में आसानी हो और सभी कुछ आप आराम से कर पाएँ अर्थमेटिक। और अर्थमेटिक का जो भी पोर्शन होता है तो पहले आप जो इसी वे में आप क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करेंगे तो पहले सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन क्वेश्चन अटेम्प्ट करिएगा, पेपर में भी क्वाड्रेटिक क्वेश्चन, फिर नंबर सीरीज, फिर डी आई, फिर अर्थमेटिक लास्ट में आप करिएगा। तो ठीक है, तो अर्थमेटिक इसलिए भी पढ़ना जरूरी है क्योंकि मेंस में जो आपका मेंस लेवल डी आई होता है वो अर्थमेटिक बेस्ड होता है। तो अर्थमेटिक कुछ ये जो चैप्टर है उसके कॉन्सेप्ट क्लियर होने आपके जरूर बहुत ज़रूरी है और अर्थमेटिक के जो भी क्वेश्चन हो इससे आप आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो ये था क्वांट के लिए, ये इतना आपको रेगुलर करना है। अब बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग में आपको पजल सॉल्व करना, पजल डेली सॉल्व करना है। कितना? पाँच से दस सेट पजल आपको डेली सॉल्व करना है। पजल जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करिएगा उतना आपके सही होगा। प्री मेंस दोनों के वीडियो देख सकते हैं, अंकुश लांबा सर को फॉलो कर सकते हैं पजल के लिए, बहुत अच्छा थ्रेड मेथड वो समझाते हैं जिससे आप आराम से पजल कर लोगे, ठीक है। तो पजल के लिए आप निश्चिंत रहिए, पजल आपको डेली करना है और किसी भी आप यूट्यूब चैनल पे जाके भी आप जिस भी वीडियो को फॉलो करते हैं, अंकुश सर के भी बहुत सारे वीडियो पजल के हैं, थाउजेंड पजल सीरीज सीरीज का भी यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा, बैंकिंग क्रॉनिकल उनका यूट्यूब चैनल है, तो वहाँ से जाके पजल का आप देख सकते हैं वीडियो। मिसलेनियस में जितने भी टॉपिक है, हमारा सिलॉक्स हो गया, हमारा ये और भी कोडिंग डिकोडिंग हो गया, ब्लड लेसन हो गया, जितने भी इनइक्वलिटी है, कोडेड इनइक्वलिटी है, जितने भी चैप्टर हैं उन सभी के पाँच पाँच क्वेश्चन डेली प्रैक्टिस करिए मिसलेनियस के सभी के, ठीक है। फिर मेंस लेवल के जो कोडेड ब्लड लेसन है, कोडेड इनइक्वलिटी है, कोडेड सिलोजिज्म है, तो वो सभी टॉपिक को आप डेली प्रैक्टिस करिए अभी से लेके Exams तक, ताकि देखिए प्रैक्टिस अभी से आपको Exams तक प्रैक्टिस ही है जो आपका एग्जाम Clear करवा सकता है। तो प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस तरीके से आप रीजनिंग की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। बात करें जनरल अवेयरनेस की, तो जनरल अवेयरनेस में आपको करना क्या है, तो जनरल अवेयरनेस में सबसे पहले आपको करंट अफेयर्स करना है, जो sixty to seventy percent question हमारे करंट अफेयर्स के होते हैं। करंट अफेयर्स के आप डेली वीडियो देखते देखते रहिए अभी से लेके, फिर वीकली पीडीएफ से रिवीजन करिए, फिर एक बार मंथली पीडीएफ से रिवीजन कर लीजिए। किसी भी स्टडी आईक्यू का हो गया या आपका जो भी और, और कोई भी सोर्स है तो उस सोर्स से आप डेली follow करिए, पीडीएफ से पढ़िए और डेली एक वीडियो देखिए, इंपॉर्टेंट है। बैंकिंग अवेयरनेस के पीडीएफ से भी आप पढ़ सकते हैं, स्टैटिक के पीडीएफ से भी आप पढ़ सकते हैं, बट करंट अफेयर्स के वीडियो आपको देखना पड़ेगा कि sixty to seventy percent question आपको यहीं से आएंगे। तो करंट अफेयर्स को अच्छे से करना इंपॉर्टेंट है, इसको डेली करते रहिए। लास्ट सिक्स मंथ का जब भी देख लीजिए आपका मेंस होने वाला है तो उसके लास्ट सिक्स मंथ का का कर लीजिए अच्छे से करंट अफेयर्स, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंप्यूटर कंप्यूटर भी आपका आरआरबी का भी, भी पे, पेपर है बहुत सारे लोगों का, तो आरआरबी में भी कंप्यूटर है और कंप्यूटर नॉलेज के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना, only forty five minutes daily देना है। उसमें क्या करना है आपको फोर्टी फाइव मिनट्स में कंप्यूटर अवेयरनेस करके एक बुक आती है अड्डा की, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की, आ, तो उसकी आप कर लीजिए बुक से। और नहीं तो किसी भी आपको वहाँ समझ नहीं आती है तो किसी भी टीचर की आप यूट्यूब पे वीडियो देख लीजिए, किसी जो जिसने कंप्यूटर पंद्रह सोलह सत्रह क्लास में पढ़ाया है, देख के फटाफट से पंद्रह दिन के अंदर उसको, उसको ख़त्म करिए। Daily forty to forty five minute उसकी वीडियो देख के ख़त्म कर लीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा मॉक टेस्ट। इसको कैसे लगाना चाहिए? <clears throat> मॉक टेस्ट आपको डेली लगाने हैं अभी से लेके Exams तक। जो लोग आरआरबी के फॉर्म भरे हैं तो आरआरबी के मॉक टेस्ट लगाते रहिए, प्रीलिम्स के ज़्यादा, मेंस के वीक में दो, एक से दो दिन लगा लीजिए, ठीक है, इतना काफ़ी है। लेकिन मॉक टेस्ट लगाना बहुत ज़रूरी है। अब आ गया हमारा IBPS CLERK भी, तो आपको बीच बीच में IBPS CLERK के भी मॉक लगाना उतना ही इम्पॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आपको देखिए मॉक टेस्ट आप अभी से लगाते रहेंगे तो आपको इसके फ़ायदे क्या होंगे। एक तो आपका स्पीड इंप्रूव होगा, दूसरा कि आप जो देखेंगे कि एग्ज़ाम आते आते आप उसके, यदि आप पॉज करके, मैं हमेशा बोलता हूँ मॉक टेस्ट को आप पॉज करके मत लगाइएगा। पॉज करके लगाने से नुकसान आप ही को है, आप एक बार में बैठने की प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। एग्ज़ाम हॉल में आपको बैठने की भी प्रैक्टिस करनी, इसलिए मैं आपको हमेशा बोलता जो रहता हूँ कि मेंस की मॉक एक बार में लगाइए, टाइमर के साथ लगाइए, इसीलिए क्योंकि आपको दो घंटे बैठने की प्रैक्टिस हो जाएगी। यदि आप दो घंटे बैठ जाओगे तो प्रीलिम्स मेंस दोनों में भी बैठ सकते हो आराम से। तो आपको बैठने की भी प्रैक्टिस लाना, बहुत सारे लोग क्या होता है उनका एग्जाम इसलिए ख़राब चला जाता है क्योंकि वो बैठ ही नहीं पाते हैं, तो बैठना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। तो बैठ लीजिएगा अच्छे से। मॉक टेस्ट जो लगाना है, मॉक टेस्ट जैसे कि आपने मान लो एक घंटा में IBPS CLERK का मॉक टेस्ट लगा लिया, इंग्लिश क्वांट रीजनिंग सबका लगा लिया, ठीक है, मान लो आपके सिक्सटी मार्क्स आए, ठीक है, बहुत बढ़िया। इतना बढ़िया तो नहीं है, आपको eighty five nine eighty five तक जाना है, एट्टी एटी फाइव तक जाना है, बट हाँ सिक्सटी आपके आगे, मान लो फोर्टी गलत हो गया तो सिक्सटी तो आपके आ गए हैं। तो आप ये देखो मेरे दोस्त कि सिक्सटी जो आपके मार्क्स आए हैं उसमें कौन से ऐसे क्वेश्चन थे जिसको बनाने में आपको उतना टाइम लगा जितना नहीं लगना चाहिए, मतलब ज़्यादा टाइम लग गया, उस क्वेश्चंस की आपकी प्रैक्टिस नहीं है तो उसकी प्रैक्टिस करिए, ठीक है। अब ये फोर्टी क्वेश्चंस में आप ये देखिए कौन से ऐसे क्वेश्चन जो थे जो आपको आते थे बट आप टाइम के कारण नहीं कर पाए, तो उसके में भी आपको स्पीड की कमी है तो उसकी स्पीड ठीक करिए, मतलब उसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आपको आते ही नहीं थे, तो उसकी कारण पता करिए कि वो क्वेश्चन क्यों नहीं आ रहे थे, क्या आपने उस टॉपिक को सच में पढ़ा था, यदि पढ़ा था तो आपने कॉन्सेप्ट नहीं सीखा, यदि नहीं पढ़ा था तो उस टॉपिक को जल्दी से जल्दी उसकी वीडियो देखिए, कंप्लीट करिए और फिर से जो क्वेश्चन एक बार गलत हो जाए, एनालिसिस का मतलब मेरे लिए ये तो ये होता है, क्योंकि जब मैं एनालिसिस करता था तो मैं यही समझता था, आज जो क्वेश्चन गलत हो जाए, हो गया, वो आगे किसी मौके में नहीं होना चाहिए। एक से दो बार गलत और हो जाए फिर हम ठीक कर लें, फिर वो आगे से गलत नहीं होना चाहिए, वो हमेशा सही होना चाहिए। एनालिसिस करने का मतलब ये होता है कि उस जो टॉपिक आपका वीक है उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करें, अच्छे से उसको स्ट्रॉन्ग करें, और फिर अगली बार जब मॉक में वो सेम क्वेश्चन आए तो वो तुरंत बन जाए, तुरंत सही हो जाए, ठीक है। तो एनालिसिस का मतलब यही होता है। बहुत सारे लोग यही कंफ्यूज होते हैं कि एनालिसिस में करना क्या है। भाई एनालिसिस में आपको यही देखना है कि जो क्वेश्चन आपको आपसे नहीं बना, क्यों नहीं बना, उसमें क्या ऐसा क्वेश्चन में था जो आपसे नहीं बन पाया, तो उसको ठीक कर लेंगे, ठीक है। बाकी और कोई डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, मैं सभी का रिप्लाई कर दूंगा। Telegram चैनल पे जरूर जरूर ज्वाइन हो जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे मैं डेली फ्री PDF शेयर करता हूँ, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा वहाँ पे। और जो भी डाउट हो पूछ लीजिएगा। Instagram पे हमें आप follow कर सकते हैं। Guidely का प्राइम PDF कोर्स जो लोग नहीं परचेस किए हैं, बहुत सारे लोग कर चुके हैं परचेस, मुझे पता है, जो नहीं किए हैं जल्दी परचेस कर लीजिए, एग्जाम पास आ रहा है, बहुत फायदेमंद है आपके लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, SONAL12 हमारा कोड है, जाके परचेस कर लीजिए और तैयारी को स्टार्ट करिए, ठीक है। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो में, bye, take care, all the very best. Channel पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। Take care.